नमस्कार, Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है। हमेशा की तरह मैं हूं आपके साथ कविता राणा और मेरे साथ मौजूद हैं आचार्य Rakesh Chaturvedi जी। सर स्वागत है आपका।
नमस्कार, नमस्कार दर्शकों, नमस्कार कविता जी।
तो इस Diwali से लेकर अगली Diwali तक का ये समय खास तौर पे कन्या राशि वालों के लिए क्या कुछ लेकर आ रहा है, इस दौरान आपकी सेहत, आपका कार्यक्षेत्र, आपका आर्थिक पक्ष और इसके साथ साथ आपके रिश्ते कैसे रहेंगे, ग्रहों के जितने भी बड़े-बड़े गोचर हो रहे हैं ये आपको किस तरह से प्रभावित कर सकते हैं, ये सब आज हम जानेंगे आचार्य जी से। आइए सबसे पहले ग्रहों के बड़े-बड़े गोचर आपकी सेहत को कैसे रखेंगे जान लेते हैं।
देखिए, वर्तमान स्थिति कन्या राशि वालों के लिए जो है इस दीपावली पे कविता जी, वह थोड़ा सा दयनीय स्थिति दर्शाती है इनके लिए, क्योंकि स्वास्थ्य पीड़ा इनको लंबे समय से मिलती आई है और अक्सर इनको बीमारी की वजह नहीं पता चलना और मेडिकल पर ही सबसे ज़्यादा व्यय होना, यह इनके लिए पीड़ादायक रहा है।
हम्म। हम्म। जी।
जो कि इस दीपावली के बाद लेकर चलें हम फरवरी तक का जो समय है, क्योंकि इस दौरान जो बुध और शुक्र के गोचर हैं वह शुभता फल देना शुरू कर देंगे इनकी राशि के लिए। तो फरवरी के बाद का जो समय है इनके लिए स्वास्थ्य लाभ से परिपूर्ण रहेगा, लेकिन इस दीपावली से लेकर फरवरी तक का समय इनके लिए कष्टप्रद रहने वाला है।
हम्म।
इसके बाद की बात करें अगर समय अंतराल की, तो फरवरी के बाद से लेकर जून जुलाई महीने तक का, जुलाई में एक बार फिर से शनि वक्री होंगे, वहाँ तक का जो समय है इनके लिए बहुत सुखमय रहने वाला है।
हम्म।
लेकिन जुलाई के बाद जैसे ही शनि वक्री होंगे, मकर में दोबारा वापसी करेंगे, उसके बाद इनके लिए कष्टप्रद जीवन और हो जाएगा स्वास्थ्य कारणों से।
हम्म।
और हो सकता है कि परिवार में या आसपास मित्रजनों में या कुछ घनिष्ठ संबंधों में इनको किसी बड़े जनहानि का भी सामना करना पड़े। कविता जी।
हम्म। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और ये भी जान लेते हैं कि आपका काम कारोबार, जो लोग नौकरी में हैं और जिन लोगों का अपना बिजनेस है, तो उनके लिए Diwali का ये समय कैसा रहेगा?
देखिए, व्यापारियों के लिए यह दीपावली का समय बहुत ही विशेष है और इस दीपावली से लेकर, क्योंकि हमारी चर्चा अगली दीपावली तक के शुभत्व को देखना है, तो इनके लिए कन्या राशि वालों के लिए इस दीपावली तो इनके लिए सकारात्मक रहेगी, लेकिन आने वाली दीपावली से पहले का जो समय है इनके लिए व्यापार में कुछ उतार चढ़ाव इनको देखने को मिल सकता है और कुछ स्तर पर इनको देखने को मिलेगा कि यह लोगों से प्रभावित होकर विषय की जानकारी ना होते हुए भी आंख बंद करके नए व्यापार में इन्वेस्टमेंट की तरफ यह रुझान करेंगे, जिसकी वजह से व्यापारिक दृष्टिकोण से इनको तनाव मिलने वाला है।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन इसके विपरीत अगर हम बात करते हैं जो लोग नौकरी पेशा है, जो लोग एम्प्लॉयमेंट सर्विसेज में हैं, उनके लिए समय बहुत ही शुभ है।
हम्म।
अगर विशेष करके उन लोगों के लिए जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स वगैरह की तैयारी कर रहे हैं या इंटरव्यू इत्यादि दे रहे हैं, अभी तक इनको सफलता नहीं मिल पाई है, तो इस दीपावली के बाद उनको स्थायित्व मिलने की और अगली दीपावली तक उनके लिए एक स्थिर लक्ष्मी का रोटेशन होना शुरू हो जाएगा, लाभ मिलना शुरू हो जाएगा, जो कि इनके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभता की तरफ इशारा करता है।
जी। हम्म।
कविता जी,
ऐसे में आपको क्या लगता है ये समय इनके आर्थिक पक्ष के लिए कैसा रहेगा?
देखिए, आर्थिक पक्ष के लिए कन्या राशि वालों के लिए इस दीपावली से लेकर अगली दीपावली का जो समय है वह उतार चढ़ाव भरा और संघर्षों से भरा रहेगा।
हम्म।
कविता जी, संघर्षों से भरा इसलिए कि कमाई के साथ साथ इनके जीवन में खर्च बढ़ेंगे और अपने जीवन के खर्चों की भरपूर्ति करने में ही इनको तनाव मिल जाएगा।
हम्म। हम्म।
आर्थिक रूप से इनका जीवन तनावपूर्ण होने वाला है और इस दीपावली के बाद का जो समय रहेगा वह इनको प्रबल रूप से रोज कुछ न कुछ ज़रूरतों से जूझते हुए और उनकी पूर्ति के लिए संघर्ष करते हुए ही गुजरने वाला है।
हम्म।
कविता जी,
ऐसे में इनके रिश्ते कैसे रहने वाले हैं?
संबंधों के मामले में शुभता मिल रही है। बहुत दिनों से चला आ रहा तनाव पति पत्नी के बीच, या कह लें कि पारिवारिक तनाव, अगर परिवार में भी इनके विपरीत लोग चले गए थे और अब तक आपको सिर्फ और सिर्फ परिवार से प्रताड़ना मिल रही थी, तो इस दीपावली के बाद आपको वह शुभता मिलती हुई दिखाई दे रही है।
हम्म। हम्म।
शुभता की तरफ ग्रहीय दृष्टिकोण इशारा करते हैं। पारिवारिक दृष्टिकोण से आपको परिवार का साथ मिलेगा और साथ ही साथ पति पत्नी के संबंधों में भी मिठास एक बार फिर से वापसी करेगी।
हम्म।
लेकिन इसके अन्यत्र अगर हम चर्चा करते हैं प्रेमी जीवन की या प्रेमी जोड़े की, तो प्रेमी जोड़ों के लिए यह समय संघर्षपूर्ण होने वाला है।
जी।
आप अपने प्रेम को बचाने के लिए, प्रेम के लिए संघर्ष करते हुए नजर आएंगे।
हम्म।
इसके साथ ही प्रेम को नया नाम अगर देना चाहते हैं, वैवाहिक संबंधों में आप जुड़ना चाहते हैं, तो वहाँ भी आपके लिए समस्याएं उत्पन्न होंगी, आपके लिए संघर्ष खुलकर सामने आ जाएगा।
जी।
अपनों से लड़कर ही आपको सफलता मिलेगी, लेकिन मेरी सलाह रहेगी कि उनका आशीर्वाद लें, उनसे आप तनाव ना लें। कविता जी,
तो चलिए, अब तक हमने आपको बताया है कि इस दौरान आपकी सेहत, आपका कार्यक्षेत्र, आपका आर्थिक पक्ष और आपके रिश्ते क्या कुछ कहते हैं। और आइए जाते जाते जान लेते हैं कि इस Diwali से लेके अगली Diwali तक आपको क्या उपाय करने ज़रूरी हैं।
देखिए, कन्या राशि वालों के लिए विशेष रूप से यहाँ पर ध्यान देने की जरूरत है। इनको आर्थिक बल देना है, बस आर्थिक मजबूती कर देना है, इनके आधे तनाव समाप्त हो जाएंगे।
हम्म।
चाहे वह संबंधों की पीड़ा हो, चाहे वह पति पत्नी के संबंध हो, चाहे प्रेमी प्रेमिका की, हर जगह इनको आर्थिक तनाव की वजह से सामना करना पड़ेगा।
जी।
अगर आप प्रेमी प्रेमिका हैं तो आपका शायद पार्टनर कोई ऐसा गिफ्ट मांग लेगा जो आप ना दे पाएँ, तो उसकी वजह से संबंध दूषित होना शुरू हो जाए।
हम्म।
आप पति पत्नी हैं, वहाँ भी यही समस्या आएगी। आप पिता पुत्र के संबंध में वहाँ भी। तो इनके सिर्फ आर्थिक पक्ष को हम बल दे देंगे तो सब समस्याएं समाप्त होती हुई दिखाई देंगी। तो आर्थिक पक्ष को बल देने के लिए कविता जी इनको एक प्रयास करना है।
जी।
जैसे कि हम बैठे हुए हैं जहाँ पर यहाँ दूर्वा की अधिकता है और यह गणेश जी को बहुत प्रिय है।
हम्म।
दूर्वा और शहद मिलाकर सात दूर्वा यह ले लें और नित्य यह नियम बना लें, सात दूर्वा ले जाकर और शहद में डुबाकर गणेश जी की प्रतिमा के सामने अर्पित करें और वह दूर्वा अगले दिन सुबह उठा लें वहाँ से और ले जाकर किसी बॉक्स में रखकर अपने तिजोरी स्थान पर उसको एकत्रित करते रहें और वहीं पर उसको रख दें और अगली दीपावली पर वह दूर्वा निकालें और उसका पूजन करें, उसके बाद उसका प्रवाह कर दें गंगा में।
हम्म। हम्म।
यह इनके जीवन में अद्भुत शुभता देगा और इस दीपावली जो तनाव है उसका दस प्रतिशत भी अंश आपको अगली दीपावली में मिल जाए तो यहीं पे कमेंट करिएगा, हम उसके लिए खड़े रहेंगे।
चलिए, तो इसी के साथ मुझे और आचार्य जी को दीजिए इजाज़त। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा।
जी नमस्कार।
नमस्कार।